वेलकुन टू माई यूटूब चानल नेहा भी हल्दी कुछ जोखिम कारक होते हैं जो हड्डियों के खराब होने का कारण बनते हैं जैसे आपका पारिबारिक इतिहास और उम्र जिन्हें आप बदल नहीं सकते हैं लेकिन कई lifestyle option हैं जिने आप control कर सकते हैं और इन आदूतों से बचकर आप हड्डियों के नुकसान की दर को भी कम कर सकते हैं और अपने स्वास्त की बहतर रक्षा कर सकते हैं हड्डियों की मजबूती आपके संपूर्ण जीवन को सुख में बना सकती है यह समझना महत्तपूर्ण है कि केवल उम्र की जोडों की समस्या का कारण नहीं बनती lifestyle से जुड़ी कई ऐसी गति बीधिया है जो कमजोर हड्डियों और जोडों की समस्याओं का कारण बनती है और हम उन्ही आदतों को आसानी से छोड़ कर हिल्दी और मजबूत हर्डियां पा सकते हैं यहां हड्डियों को कमजोर करने वाली आपके कुछ ऐसी आदतों के बारे में बताया जो गया है जिने आपको आज ही छोड़ना चाहिए तो चलिए अप चानते हैं वो कौन-कौन से आदत है पहला है पूरे दिन घर के अंदर रहना बिटामिन डी की कमी हमारी हड्डियों को पतली और भंगुर बना सकती है बिटामिन डी के मुखिस रोतों में से एक है सूरे का परकाश इसलिए अगर आप बाहर परियाप्त समय नहीं पिताते हैं तो आपको इस पोशक तत्व की कमी हो सकती है दूसरा है धुम्रपान जो लोग तमबाकू का उपयोग करते हैं उनमें हड्डियों का घनत्व कम होता है या आंशिक रूप से है क्योंकि धूम्रपान मुक्त करन नामक खानी कारक प्रमाणों पैदा करते हैं जो हड्डियां बनाने वाली कोशिकाओं को मार देता है धूम्रपान तनाव हार्मोन कोटी सूल के उत्पादन को भी बढ़ाता है और हारमॉल कैलसी टोनिन के उतपादन को कम करता है कोटी सोल हमारे बोन स्टोक को कम कर सकता है तीसरा है गती हीन होना गती हीन रोगियों को अधिक तेजिसे हड़्डियों के नुक्सान का खत्रा होता है जब आप सोफे पर बैटे होते हैं तो आप शारेरी गतिवीदी के हड्डियों को मजबूत करने वाले लाभों को प्राप्त नहीं कर सकते हैं। इसलिए जब हड्डि के स्वास्त की बात आती है तो वेयाम बहुत ही महत्तपुर्ण होता है। अगला है बहुत अधिक नमकीन होजन करना। हाई सोडियम के सेवन से हड्डियों के कमजूर होने का खतरा बढ़ जाता है। जैसी जैसे आपका सोडियम सेवन बढ़ता है आपका शरीर आपके मूहत्र के अधिक कैल्शियम छोड़ता है। इसलिए आप से ही अपने नमक का सेवन कम करें।